Good morning friends, आज जा रहे हैं हम rishikesh. palwal से निकले हैं अभी, अजय भाई साहब आए हैं आगरा से, तो अभी palwal से जस्ट निकले ही हैं, 10-15 मिनट हुई हैं। अजय हैं साथ में हमारे दोस्त और उनके फ्रेंड हैं नीलेश। बाकी दोस्त सब rishikesh में आएंगे, कल मिलेंगे। तो प्लान है न्यू ईयर का rishikesh में। इस बार न्यू ईयर rishikesh में मनाएंगे। काफ़ी बार जा चुके हैं, लगभग 15-20 बार 25 बार जा चुके हैं rishikesh, लेकिन कभी न्यू ईयर नहीं मनाया। देखते हैं इस बार क्या होता है न्यू ईयर पर, वहाँ कुछ खास है या नहीं। तो palwal से हमने KGP पकड़ा है, KGP expressway, जो वेस्टर्न एक्सप्रेसवे बोलते हैं शायद इसको, कुंडली और गाजियाबाद palwal वाला।
Ghaziabad, Palwal,
ये सीधा निकलता है शायद मुरादनगर या मोदीनगर, क्या बोलते हैं वहाँ निकलेगा ये सीधा।
Modi Nagar,
तो हाईवे तो अच्छा है ही, आपको दिखा दूंगा अभी। बाकी थोड़ा बहुत कहीं कहीं इसमें बम्प्स हैं, थोड़ा बहुत ऊंचे नीचे होता रहता है, लेकिन इस कार में तो कुछ पता ही नहीं लग रहा है, सब कुछ ऑटोमेटिक चल रहा है।
air suspension,
<laughs> हाँ, इसमें कुछ पता नहीं लग रहा है। तो जो भी रास्ते में कुछ आएगा दिखाता हूँ आपको। लंच करेंगे शायद चीतल पर, लंच वैसे लेके आए हैं घर से, वो भी हो सकता है वो कर लें, नहीं तो चीतल पर chole चावल।
chole chawal, my favourite dish, chole chawal.
<laughs> तेरा फेवरेट है, चलो बढ़िया है। और कोई प्लान क्या करना है?
नेक्स्ट प्लान जहाँ रुकेंगे वहाँ देखेंगे।
चलो ठीक है दोस्तों, देखिए आप रोड को कैसा लगता है आपको।
You never know until it happens. Ain't a thing you see coming a mile away.
Car में तो मज़ा आ रहा है चला के, पहली बार चला रहा हूँ मर्सिडीज, लेकिन अच्छा लग रहा है। दोस्तों यहाँ से निकल रहे हैं मेरठ के लिए, एग्जिट लिया है ये ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे से। यहाँ तक हमें 1.75 2 घंटे लगे, आराम से रुकते रुकते भी आए हैं हम। लगभग 113 किलोमीटर दिखा रहा है गूगल पर palwal से मोदीनगर, तो ये 110 होगा। मोदीनगर आ गई है। यहाँ टोल लगता है, अब देखते हैं कितने का टोल है, मैं दिखाता हूँ आपको। वहाँ से पर्ची मिलेगी आपको, palwal से आप चलेंगे जब, और जहाँ निकलोगे वहाँ आपका टोल लगेगा। तो टाइम तो काफ़ी सेव होता है। palwal से अगर आप वैसे दिल्ली होकर आते तो दिल्ली में ही 2 घंटे लग जाते हैं लगभग। तो ये तो अच्छी बात है कि टाइम बच जाता है। अच्छा बना दिया ये रोड, दिल्ली पूरी बच जाती है। ये दिल्ली के चारों तरफ बनाया है, palwal से मानेसर होते हुए कुंडली और गाजियाबाद से होते हुए कुंडली।
कितने का टोल है?
टोल नहीं लगता ना हमारे ऊपर,
अरे वैसे पूछ तो लेते हैं टोल कितने।
पता नहीं, पूछ नहीं पाया, सॉरी।
<laughs> मैं आपको बता दूं, ये मंत्री जी किसान यूनियन के अध्यक्ष हैं फिरोजाबाद जिले के, तो इनका टोल नहीं लगता, इनके अंडर ही आते हैं सारे टोल। पता नहीं क्यों नहीं लगता, वैसे लगना तो चाहिए। <laughs> वैसे टोल मेरे ख्याल से 100 रुपये का हो। तो ये रोड आ गया है अब, ये मेरठ वाला रोड है, मेरठ से होते हुए जो haridwar rishikesh जाता है। तो देखते हैं यहाँ से कितना टाइम लगेगा। गोगल्स लेने के लिए रुके हैं अजय भाई के लिए, ये मुराद नगर में, मोदी नगर, मोदी नगर है ना भाई?
तो प्लान ही है
पहनो पहनो, हाँ सही है, ये अच्छा है,
इसका है
ये ले लेते हैं।
रुपये देना है
चलो भाई thank you. ZLC YouTube पे ZLC। हाँ हाँ भाई आ जाओ।
हो गया ना।
तो वो हाईवे निकला था मुरादनगर में जहाँ हम उतरे थे, और अब ये मोदी नगर चल रहा है। मुरादनगर और मोदी नगर में थोड़ा ट्रैफिक रहता है, हमेशा ही थोड़ा बहुत मिलता है। और एक और रास्ता है वहाँ से गंगनहर जो पड़ती है वहाँ से भी जाता है, और सीधा आप मेरठ भी निकल सकते हो। लेकिन हमने यही चूज़ किया क्योंकि वो सिंगल रोड है। अभी ये थोड़ी दूर और रहेगा ट्रैफिक, उसके बाद ठीक हो जाएगा। टोल रोड आ जाएगा मेरठ का बाईपास, उस वहाँ से अच्छा है रोड, उसके बाद अच्छा है। गोगल्स ले लिए भाई ने, चमक गया है पूरा। ये मेरठ क्रॉस करते ही एक टोल आता है, आप rishikesh जाओगे haridwar जाओगे तो meerut highway से। रोड तो बहुत बढ़िया है, टोल रोड। तो एक टोल बनाया हुआ है इन्होंने, देखते हैं कितने रुपए का है। भाई साहब तो देंगे नहीं। <laughs>
मैं पहले ही पे कर चुका हूँ
कहाँ शोरूम में पे कर दिए?
शोरूम में।
हमारे, हमने भी पे किए थे, हमारे तो मानते नहीं वो।
तो तुम्हारे पास मर्सिडीज का लीवा है,
लीवा मर्सिडीज से कम कहाँ है। तो भाई लोग 85 का है यहाँ टोल एक साइड का।
एकल यात्रा 85।
ये देखिए दिल्ली से haridwar के बीच में सबसे अच्छा जो मुझे लगता है रेस्टोरेंट पड़ता है वो cheetal grand है। ये आ गया cheetal grand.
इधर लगा दें,
हाँ, अगर आपको अच्छा खाना खाना है तो cheetal grand बेस्ट है।
इधर लगा दूँगा।
थोड़ा महंगा पड़ेगा हाईवे से, थोड़ा महंगा पड़ेगा ढाबे से, लेकिन खाना अच्छा है। ये दो हैं आमने सामने, एक उधर भी है। ये देखिए cheetal grand मुजफ्फरनगर से 25 किलोमीटर पहले पड़ता है meerut highway पर। लंच में लेके आया हूँ साथ में, तो हम यहीं कर लेते car में।
It's gonna get worse. One day is a blessing, the next is a curse. But that's how it is, that's how love's supposed to feel. Like God and the devil has struck a deal. You should hurry to love him now. Oh, you should hurry to love him now.
भाई पहुँच गए बिरयानी फोर्ट हरिद्वार में। राहुल का घर यहाँ से बस 2 मिनट का रास्ता है, तो यहाँ से कुछ ले लेते हैं उसके लिए। आज प्लान था हर की पौड़ी जाने का, उधर आरती देखने का, लेकिन अभी तो लेट हो गए काफ़ी ज़्यादा और अंधेरा हो गया।
6 बजे की आरती होती है, सुबह भी शाम को भी 6 बजे, तो हम लगभग 6 बजे ही पहुँचे थे। तो अभी प्लान ये है कि मॉर्निंग में जाएंगे आरती। तो आज का ब्लॉग तो यहीं ख़त्म करते हैं। तो अभी बस 2 मिनट में पहुंचने वाले हैं राहुल के घर, और सुबह 6 बजे जाएंगे हर की पौड़ी। आरती दिखाते हैं आपको कि यहाँ कैसे आरती होती है हर की पौड़ी पे, काफ़ी अच्छा होता है। चलो कुछ ले लेते हैं यहाँ से। भाई ठंड बहुत ज़्यादा है, बहुत ठंड है, मतलब 2 मिनट भी बिना जैकेट के रुका नहीं जा रहा बाहर। राहुल भाई
अरे भाई साहब
भाई साहब बहुत ठंड है भाई साहब, पहुंच गए।
कहाँ ठंडा, कहाँ ठंडा भाई साहब। भाई साहब रात में मेरी तरफ वो रात में भाई साहब माइनस में टेम्परेचर चला जा।
हैं?